Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ aloo kofta की ये शानदार रेसिपी। ये टू इन वन रेसिपी है। आप चाहें तो इन आलू कोफ्तों को टोमेटो केचप के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं या फिर इनकी सब्जी भी बना सकते हैं। तो इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को जानने के लिए आप मेरे इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो आइए अब बिना कोई देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। aloo kofta बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है लगभग 250 से 300 ग्राम आलू। इन आलूओं को मैंने उबाल लिया है और इनके छिलकों को उतार लिया है। उसके अलावा मैंने यहाँ पर ली है एक बड़ी साइज़ की प्याज। अगर आप छोटी साइज़ की प्याज लेते हैं तो दो ले लें। एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा चम्मच ज़ीरा और आधा चम्मच सौंफ। उसके अलावा कुछ फ्रेश हरे मटर के दाने। और यहाँ पर मैंने एक कटोरी बेसन लिया है, इसको छान लिया है और इसमें आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच ajvayan डाला है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक गाढ़ा पेस्ट रेडी करेंगे हमारे कोफ्तों के लिए। ये देखिए, मैंने इसका एक पेस्ट रेडी कर लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे ये एक तिहाई चम्मच haldi पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब हम इन मसालों को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इस पेस्ट को साइड में रख देंगे और अब इन उबले हुए आलूओं को अच्छे से मैश करेंगे। आप चाहें तो इन्हें पोटैटो मैशर की हेल्प से भी मैश कर सकते हैं या फिर मेरी तरह हाथ से भी अच्छे से मैश कर सकते हैं। हमें इसे बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है, थोड़ा सा बड़ा-बड़ा रखना है, बिल्कुल पेस्ट जैसा नहीं बनाना है। मैंने आलूओं को मैश कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। उसके अंदर मैं डाल रही हूँ ये लगभग तीन से चार छोटी चम्मच ऑयल। हम ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये जीरा और सौंफ, साथ ही इसमें एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च ये भी डाल देंगे। मैं आपको एक ख़ास टिप देना चाहूँगी इस जगह, हमें इस टाइम पर ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है वरना हमारे कोफ्ते जो है वो अच्छे नहीं बनेंगे। हम इसमें डाल देंगे ये बारीक कटी हुई प्याज। अगर आप छोटी प्याज लेते हैं तो दो प्याज ले लें, मैंने यहाँ पर एक ही बड़ी साइज़ की प्याज ली है। हम प्याज को थोड़ा सुनहरा होने तक पकाएंगे। ये देखिए हमारे प्याज थोड़े से सुनहरे हो चुके हैं, थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये मटर के दाने। इन्हें भी हिलाते हुए लगभग दो से तीन मिनट या फिर एक दो मिनट के लिए पकाएंगे, जब तक ये हल्के से सॉफ्ट ना हो जाए। ये देखिए हमारे प्याज और मटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये मैश किए हुए आलू। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे।
उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे सबसे पहले ये एक चम्मच नमक, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच सूखा धनिया पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर। यहाँ मैंने खटाई के लिए आमचूर पाउडर लिया है। अगर आपके पास ये नहीं हो तो आप इसमें एक छोटा चम्मच नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर एक पिंच टाटरी डाल सकते हैं। ये हम सिर्फ खटाई के लिए डाल रहे हैं, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा हमारे कोफ्तों का। आप तीनों में से कोई भी एक चीज़ डालें, या नींबू का रस या टाटरी या आमचूर पाउडर। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसका ढक्कन लगाकर बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे एक बार अच्छे से हिला लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ये बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। अब हम इन सबको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस बंद कर देंगे। हमारी स्टफिंग बनकर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे थोड़ा ठंडा होने के लिए। ये देखिए मैंने स्टफिंग को एक बर्तन में निकाल लिया है। इसे थोड़ी देर फैन के नीचे रख देंगे। आप देख सकते हैं हमारी स्टफिंग कितनी सुंदर, कितनी अच्छी बनकर रेडी हुई है। अब हम जल्दी से इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना, बना लेंगे। हमारी स्टफ ठंडी हो चुकी है। हमें छोटी-छोटी साइज़ की बॉल बनानी है। ये देखिए कुछ इस तरह से। मैं आपको एक और बनाकर बता रही हूँ। अब हमें सारे आलू कोफ्तों को इसी तरह से बनाकर रेडी कर लेना है। ये देखिए मैंने सारे आलू के कोफ्तों को इस तरह से बनाकर रेडी कर लिया है। हमारा बेसन का पेस्ट पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर लिक्विड कर लेंगे इसे। बहुत ज़्यादा लिक्विड नहीं करना है, हमें सिर्फ हमारे बेसन का पेस्ट रिबन की तरह गिरता हुआ करना है। ये देखिए हमारा पेस्ट बनकर बिल्कुल रेडी है। अगर आपको लगता है कि ये थोड़ा सा लिक्विड है तो आप इसमें थोड़ा सा और बेसन ऐड कर सकते हैं इस टाइम पर।
मैंने यहाँ पर अब एक कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। हमें थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल लेना है क्योंकि हमें इन आलू के कोफ्तों को डीप फ्राई करना है। हम ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे, तब तक हम इन सारे आलूओं के कोफ्तों को चार पांच करके एक एक बार में प्लेट के अंदर डालते जाएंगे, बेसन के पेस्ट के अंदर। ये देखिए, मैंने चार आलू कोफ्तों को इस बेसन के पेस्ट के अंदर डाल दिया है। अब हम चम्मच की हेल्प से इस तरह से बेसन इसके ऊपर नीचे चारों तरफ बेसन में इसे लपेट लेंगे अच्छे से। ये देखिए, मैंने अच्छे से डुबो दिया है आलू कोफ्तों को बेसन के अंदर। अब हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। हम एक एक करके चम्मच या हाथ की हेल्प से तेल के अंदर इन कोफ्तों को डाल देंगे, जो आपको सही लगे। ये देखिए, मैंने सात आठ आलू कोफ्तों को ऑयल के अंदर डाल दिया है। अब हम इसे सुनहरा होने तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। हमने ऑयल को बहुत अच्छे से गर्म कर लिया था। अब हमने फ्लेम मीडियम की हुई है। ये देखिए, पाँच मिनट बाद आप देखेंगे हमारे कोफ्तों का कलर काफ़ी सुनहरा हो गया है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है इनका। ये बनकर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे निकाल लेंगे ऑयल से। मैंने यहाँ पर प्लेट के ऊपर एक वाइट पेपर बिछा दिया है, इससे कि हमारा सारा एक्स्ट्रा ऑयल इस पर ही रह जाए। ये देखिए, मैंने सारे आलू कोफ्तों को निकाल लिया है और उसी कढ़ाई में मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल गर्म होने के लिए वापस रख दिया है ग्रेवी के लिए। यहाँ पर मैंने कुछ खड़े मसाले भी लिए हैं, एक तेज़पान का पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, तीन से चार काली मिर्च और एक लौंग। ये मैंने कोफ्तों की ग्रेवी के लिए ऑयल लिया है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे ये प्याज और लहसुन का पेस्ट। मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और दस से बारह लहसुन की कलियाँ, और इसको अच्छे से पेस्ट बना लिया है इसका। अब हम इसका कच्चापन निकलने देंगे, एक से दो मिनट तक पकाएंगे। एक से दो मिनट बाद आप देखेंगे कि हमारे प्याज और लहसुन अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसके अंदर डाल देंगे ये दो मीडियम साइज़ के टमाटर की प्योरी। ये ग्रेवी बहुत अच्छी लगती है कोफ्तों के साथ, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए, हमारे टमाटर की प्योरी भी अच्छे से पक चुकी है, हमारा ऑयल सारा सरफेस पर आ चुका है। अब हम इसके अंदर डालेंगे सूखे मसाले। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे ये आधा चम्मच नमक, एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर। आप ग्रेवी के अंदर मसाले थोड़ा ध्यान से ऐड करें क्योंकि हम सारे मसाले कोफ्तों के अंदर डाल चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है मैंने यहाँ पर, आप जितना तीखा खाना चाहे उतना ले सकते हैं। आधा चम्मच सूखा धनिया पाउडर डाला है।
सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे ये एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब हम इन सब मसालों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे लगभग ये आधा कप के करीब पानी, जिससे कि हमारे मसाले जो है वो अच्छे से पक जाए। जब तक हमारे मसाले पक रहे हैं, तब तक मैं आपको कोफ्ते के दर्शन करा देती हूँ कि हमारे कोफ्ते कैसे बने हैं। ये देखिए, हमारे कोफ्ते बहुत ही शानदार बनकर रेडी हुए हैं। आप चाहें तो इन्हें टोमेटो केचप या ग्रीन चटनी के साथ ऐसे ही खा सकते हैं, या फिर इसे सब्जी बनाकर भी इंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए, हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है, हमारा सारा ऑयल सरफेस पर आ चुका है। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे एक ग्लास पानी। यहाँ पर मैंने एक बड़ी ग्लास पानी डाला है। इससे ज़्यादा पानी नहीं डालें क्योंकि इसकी ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी ही होती है। अब हम इसे हाई फ्लेम पर लगभग पाँच मिनट के लिए बॉईल होने देंगे। ये देखिए, पाँच मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी जो है पहले से काफ़ी गाढ़ी हो गई है। ये बिल्कुल परफेक्ट है। हमें इससे ज़्यादा इसे गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि थोड़ी देर बाद ये खुद ही गाढ़ी हो जाएगी। अब हम इसके अंदर जल्दी से डाल देंगे ये बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि आपको सारे कोफ्तों को ग्रेवी के अंदर एक साथ नहीं डालना है। जब भी आप आलू कोफ्ते की सब्ज़ी किसी को सर्व करते हैं, आपको उसी टाइम पर ग्रेवी को अच्छे से गर्म करना है, फिर उसके अंदर कोफ्तों को डालकर गर्मा गर्म सर्व करना है। अगर आप सारे कोफ्ते एक साथ ग्रेवी के अंदर डाल देते हैं और उसके आधे या एक घंटे बाद आप इसे सर्व करते हैं तो हमारे सारे कोफ्ते जो हैं वो मैश हो जाएँगे, टूट जाएँगे ग्रेवी के अंदर, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। इस बात का आप खास ध्यान रखिएगा। जब भी आपको आलू कोफ्ते की सब्ज़ी सर्व करनी हो, आप ग्रेवी को अच्छे से गर्म करें, उसके अंदर कोफ्तों को डालें, फिर सर्व करें। हमारे आलू कोफ्तों की सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी है। हम जल्दी से गैस बंद कर देंगे। कोफ्ते डालने के बाद हमें सब्ज़ी को बिल्कुल नहीं पकाना है। ये देखिए, कितनी शानदार बनकर रेडी हुई है हमारी आलू कोफ्तों की सब्ज़ी। प्लीज़ आप मेरे इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ये देखिए, हमारी ग्रेवी कोफ्ते डालने के बाद पहले से काफ़ी गाढ़ी हो गई है, इसलिए आप इस बात का खास ध्यान रखें कि हमें ग्रेवी को पहले से बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon. मैं आपके लिए इसी तरह की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लाती रहूँगी। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.